नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों, कंगना रनावत और महाराष्ट्र सरकार के बीच विवाद के बाद से केंद्र सरकार ने कंगना रनावत को वाई श्रेणी की सिक्योरिटी प्रदान की है। यानी कि अब मैं आपको बताऊंगा कि कंगना रनावत ने ओपन चैलेंज किया है ट्विटर के माध्यम से महाराष्ट्र सरकार को कि वो 9 तारीख को यानी कल वो महाराष्ट्र जाएगी, यानी मुंबई जाएगी अपने ऑफिस। आपको मैं बता दूं कि बीएमसी ने पहले ही, एक दिन पहले ही कंगना रनावत के ऑफिस पे छापा मारा है। छापा इस माध्यम से मारा है कि कुछ देखना चाहते हैं कि कुछ गलत कुछ हो रहा है या नहीं हो रहा है, किस तरह का माहौल है, क्या है, वो सब उनके ऑफिस में ढूंढने की कोशिश की है। इसीलिए कंगना रनावत ने भी ट्वीट करके बताया है कि मेरे ऑफिस को बिना नोटिस दिए हुए छापा मारा गया है, वो मेरे ऑफिस को पूरे नष्ट कर देंगे, ख़त्म कर देंगे। और उन्होंने चैलेंज किया है, महाराष्ट्र सरकार ने भी बोला था कि तुम मतलब महाराष्ट्र में नहीं ढूक सकती हो, मुंबई में नहीं ढूक सकती हो। तो उसके बाद से कंगना रनावत ने हमारे जो गृह मंत्री है अमित शाह जी को निवेदन किया था, रिक्वेस्ट किया था कि उनको वाई श्रेणी का सिक्योरिटी दिया जाए, सिक्योरिटी दिया जाए। तो उनको वाई श्रेणी का सिक्योरिटी दिया गया है। तो इस सिक्योरिटी में होता क्या है, इस सिक्योरिटी में मतलब ग्यारह जवान आप मौजूद रहेंगे, जिसमें से दो स्पेशल कमांडो होंगे, दो, दो कह सकते हैं कि Special Security फोर्स होंगे, और बाकी जो बचे हैं वो अर्धसैनिक बल होंगे। इसके साथ ही वो मुंबई जाएंगी, यानी ये वाई श्रेणी की सिक्योरिटी अब उनको हमेशा के लिए रहेगी, यानी चौबीसों घंटा वो साथ में मौजूद रहेगी। तो अब जहाँ भी जाएगी तो वाई श्रेणी की सिक्योरिटी जाएगी। तो अब देखना दिलचस्प होगा कि मुंबई पहुंच करके क्या उनको बीएमसी पूरी तरह से क्वारंटाइन करती है या फिर फिर से कुछ विवाद आता है या, या क्या होगा, वो देखने का मतलब देखना पड़ेगा कि क्या है, मतलब महाराष्ट्र सरकार क्या कर सकती है। और तो क्या कंगना रनौत ने जो आवाज़ उठाई थी उसके खिलाफ महाराष्ट्र सरकार आ चुकी है? क्या सुशांत सिंह केस के अगेंस्ट में महाराष्ट्र सरकार आ गई है? क्या महाराष्ट्र सरकार अपनी पावर का गलत इस्तेमाल कर रही है? ये सब देखना दिलचस्प होगा कि कंगना रनावत एक अकेला महिला पूरे महाराष्ट्र सरकार से लड़ रही है और साथ ही केंद्र सरकार उनको वाइफ मतलब श्रेणी की सिक्योरिटी दिया गया है, तो अब उसको लेकर के अब मुंबई पहुंचती है। तो अब क्या होता है वो देखने का दिलचस्प, दिलचस्प होगा। तो बने रहिए इस खबर पे। इसके लिए आपको करना होगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब, बेल की घंटी जरूर बजाना पड़ेगा ताकि आपको इस तरह का लेटेस्ट न्यूज़ पहले मिल सके। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।